नई शिक्षा नीति पर सबसे अच्छा निबंध कैसे लिखें, चलिए आपको बताते हैं। इसके लिए सबसे पहले रूपरेखा लिखेंगे। रूपरेखा में प्रस्तावना, नई शिक्षा नीति का उद्देश्य, नई शिक्षा नीति की विशेषताएं, नई शिक्षा नीति के लाभकारी प्रभाव, नई शिक्षा नीति से नुकसान और उपसंहार। फिर पहली हेडिंग डालेंगे प्रस्तावना और लिखेंगे उचित बुनियादी शिक्षा प्राप्त करना प्रत्येक व्यक्ति का जन्म सिद्ध अधिकार है। सुखी जीवन जीने के लिए शिक्षा बेहद महत्वपूर्ण तत्व है। 21वीं सदी में 1986 के बाद राष्ट्रीय शिक्षा नीति में बदलाव जुलाई 2020 में हुआ और यह नई शिक्षा नीति 2020 के रूप में सामने आई। फिर अगली हेडिंग, नई शिक्षा नीति का उद्देश्य। नई शिक्षा नीति का मुख्य उद्देश्य एक बच्चे को हर क्षेत्र में कुशल बनाना है। इस नीति को लागू करने के पीछे सरकार का यह प्राथमिक उद्देश्य था कि भारत में शिक्षा के मानक स्तर को ऊपर उठाया जाए। सरकार ने शिक्षा की गुणवत्ता में सुधार लाने के लिए और बच्चों को अच्छी शिक्षा देने के लिए पुरानी शिक्षा नीति में संशोधन करके नई शिक्षा नीति को लागू किया। फिर अगली हेडिंग, नई शिक्षा नीति की विशेषताएं। नई शिक्षा नीति में पुस्तकों का बोझ बढ़ाने के बजाय व्यवहारिक शिक्षा को बढ़ावा दिया गया है। छात्रों को पाठ्यक्रम के विषयों के साथ-साथ सीखने की इच्छा रखने वाले पाठ्यक्रम का चयन करने की भी स्वतंत्रता होगी। इस तरह से कौशल विकास को भी बढ़ावा मिलेगा। यह टेन प्लस टू सिस्टम को five plus three plus three plus four संरचना के साथ बदल देता है, जिसमें 12 साल की स्कूली शिक्षा और 3 साल की प्री स्कूलिंग होती है। फिर अगली हेडिंग, नई शिक्षा नीति के लाभकारी प्रभाव। यह सीखने वाले की आत्म क्षमता, संज्ञानात्मक कौशल पर जोर देता है। पहले छात्रों के पास अध्ययन के लिए केवल एक ही विषय चुनने का विकल्प था, लेकिन अब अलग-अलग विषय चुन सकते हैं। इस नीति का मुख्य उद्देश्य छात्रों के बीच नवीन विचारों के समावेश के साथ सहभागिता, महत्वपूर्ण सोच और तर्क करने की क्षमता को विकसित करना है। नई शिक्षा नीति किसी भी विषय को सीखने के व्यवहारिक पहलू पर केंद्रित है, क्योंकि यह अवधारणा को समझने का एक बेहतर तरीका माना जाता है। फिर अगली हेडिंग डालेंगे नई शिक्षा नीति से नुकसान। तो पांचवी कक्षा तक की पढ़ाई को क्षेत्रीय भाषाओं में जारी रखना सबसे बड़ी समस्या है। बच्चे को क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाया जाएगा और इसलिए उसका अंग्रेजी भाषा के प्रति रुझान कम होगा, जो पांचवी कक्षा पूरी करने के बाद आवश्यक है। बच्चे संरचनात्मक शिक्षा के अधीन हैं, जिससे उनके छोटे दिमाग पर बोझ बढ़ सकता है। फिर अंतिम हेडिंग उपसंहार। नई शिक्षा नीति कई उपक्रमों के साथ रखी गई है, जो वास्तव में वर्तमान परिदृश्य की जरूरत है।
नीति का संबंध अध्ययन पाठ्यक्रम के साथ कौशल विकास पर ध्यान देना है। किसी भी चीज के सपने देखने से वह काम नहीं करेगा, क्योंकि उचित योजना और उसके अनुसार काम करने से केवल उद्देश्य पूरा करने में मदद मिलेगी। नई शिक्षा नीति से हमारा राष्ट्र प्रगति की ओर अग्रसर होगा। इसी के साथ आप सभी लोगों को धन्यवाद।